हेलो गाइस, वेलकम है आप सबका अपने YouTube channel online study Bazar पे। तो गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे काका कालेकर के जीवन परिचय के बारे में। तो आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। काका कालेकर का जन्म स्थान सतारा महाराष्ट्र में, मतलब ये जो थे मराठी थे। जन्म जो हुआ था इनका अट्ठारह सौ पिचासी ईस्वी में हुआ था। उपाधि पद्म भूषण, उपाधि मतलब अवार्ड पुरस्कार मिला था इन्हें पद्म भूषण का। भाषा जो थी इनकी सरल प्रवाह युक्त भाषा थी इनकी लैंग्वेज। कृतियाँ बापू की झांकियाँ, सर्वोदय, यात्रा, लोकमाता, उस पार के पड़ोसी, हिमालय प्रवास, जीवन काव्य, इतनी इनकी रचनाएं थीं। शैली विवेचनात्मक, विवरणात्मक, व्यंग्यात्मक, परिचयात्मक, वर्णनात्मक, चित्रात्मक आदि ये इनकी शैली थी। मृत्यु जो हुई थी इनकी 21 अगस्त उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी में। तो यहाँ से इनका मेन जीवन परिचय स्टार्ट होता है। काका कालेकर का जन्म सन अट्ठारह सौ पचास ईस्वी में महाराष्ट्र के सतारा जिले के एक संपन्न और प्रतिष्ठित परिवार में हुआ था। इनके पिता बालकृष्ण काले कालेकर कोषाधिकारी थे। मातृभाषा मराठी के अतिरिक्त इन्होंने हिंदी, गुजराती, बांग्ला, अंग्रेजी, संस्कृत आदि भाषाओं पर स्वाध्याय से अच्छा अधिकार कर लिया था। ये बाल्यकाल से ही कुशाग्र बुद्धि के तथा प्रतिभा संपन्न थे। इन्होंने बम्बई विश्वविद्यालय से बीए किया और बड़ौदा के गंगानाथ भारतीय सार्वजनिक विद्यालय के आचार्य पद पर नियुक्त हो गए। इनकी कार्य पद्धति, उच्च उदात्त विचार तथा मधुर व्यवहार को देखकर इनको काका का विशेषण दिया गया। इनको साबरमती आश्रम में प्रधानाध्यापक और तदंतर गुजरात विद्यापीठ में अध्यापन कार्य किया। बाद में दिल्ली आकर ये हिंदुस्तानी प्रचार सभा का कार्य देखने लगे। जिन राष्ट्रीय नेताओं तथा महापुरुषों ने राष्ट्रभाषा के प्रचार प्रसार कार्य जिन राष्ट्रीय नेताओं तथा महापुरुषों ने राष्ट्रभाषा के प्रचार प्रसार कार्य में विशेष दिलचस्पी ली थी, उनकी प्रथम पंक्ति में काका कालेकर का नाम आता है। हिंदी के अतिरिक्त गुजराती में भी इन्होंने स्तुत्य कार्य किया। इन्हें महात्मा गांधी, रविन्द्रनाथ टैगोर और राजर्षि टंडन जी के निकट संपर्क में आने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। काका साहब ने राष्ट्रपति राष्ट्रमत नामक मराठी पत्रिका संपादन किया तथा स्वतंत्रता सेनानी होने के कारण अनेक बार जेल यात्राएं भी की। जब अंग्रेज गुप्तचर इनका पीछा कर रहे थे तब कुछ समय के लिए ये सन्यासी बनकर हिमालय की पहाड़ियों में छिप गए थे। ये संविधान सभा के सदस्य, राज्यसभा के सदस्य तथा अनेक आयोगीय आयोगों के अध्यक्ष भी रहे थे। भारतीय सरकार द्वारा आपको पद्म भूषण की उपाधि से सम्मानित किया गया था। आप 21 अगस्त उन्नीस सौ इक्यासी को इस संसार को त्याग कर पंचतत्व में विलीन हो गए थे। तो गाइज़ बस इतना ही इनका जीवन परिचय है। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो एक लाइक कीजिएगा और बस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो गाइज़ बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।